गुड मॉर्निंग। पिछले वीडियोस में हम राजस्थानी चित्रकला के विषय में अध्ययन कर रहे थे, जिसे आज हम ढूंढाड़ स्कूल से कंटिन्यू करेंगे। ढूंढाड़ स्कूल के अंतर्गत आमेर शैली, जयपुर शैली, अलवर शैली, शेखावाटी शैली और उनियारा शैली आती है। आज हम आमेर शैली और जयपुर शैली के विषय में अध्ययन करेंगे। आमेर शैली। ढूंढाड़ स्कूल का प्रारंभिक रूप आमेर शैली के रूप में विकसित एवं पल्लवित हुआ। सोलहवीं शताब्दी में अकबर की अधीनता स्वीकार करने के कारण पंद्रह ईस्वी में राजा भारमल की पुत्री जोधाबाई का विवाह सम्राट अकबर से किया गया, जिससे राजपूत घराने के संबंध मुगल अंतःपुर से घनिष्ठ हो गए और आमेर शैली पर मुगल शैली का प्रभाव पड़ा। आदि पुराण। आमेर शैली का प्रारंभिक चित्रित ग्रंथ पालम योगिनीपुर में पुष्पदत्त द्वारा 1540 ईस्वी में चित्रित आदि पुराण है। इस पुराण की प्रतिलिपि चौधरी राईमल ने हरिनाथ कायस्थ से तैयार करवाई। ये चित्र प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय, मुंबई के गीत गोविंद, लाहौर संग्रहालय के लोर चंद्रा व अहमदाबाद संग्रहालय के चौर पंचाशिक चित्रों में से साम्य रखते हैं। सचित्र भागवत। इस शैली का 1550 ईस्वी का ईसरदा ठिकाने में चित्रित ग्रंथ सचित्र भागवत भी आमेर चित्रशैली के नए आयाम प्रस्तुत करता है। तीन सौ चौवालीस पृष्ठ का लगभग 550 चित्रों से सुसज्जित यह ग्रंथ राजस्थानी चित्रकला के लिए दीप स्तंभ के समान है। यह चित्र आमेर शैली के प्रारंभिक स्वरूप, जिसमें मुगल प्रभाव का प्रारंभ नहीं हुआ था, का प्रमुख उदाहरण है। आमेर शैली का यह ग्रंथ मुगल प्रभाव से परे ठेठ प्रारंभिक राजधान राजस्थानी कला की विशेषता रखता है। रज्मनामा पंद्रह सौ बयासी से अट्ठासी ईस्वी के समय अकबर के दरबार में चित्रित ग्रंथ रज्मनामा में आमेर शैली के प्रारंभिक स्वरूप एवं मुगल शैली से कलात्मक आदान प्रदान का रूप परिलक्षित होता है। अकबर के लिए तैयार किए गए रज्मनामा ग्रंथ में आमेर शैली के 48 चितेरों, जिन्होंने इस ग्रंथ को तैयार करने एवं चित्रित करने में सहयोग दिया था, के नामों का उल्लेख है। यह ग्रंथ जयपुर के पोथीखाना में सुसज्जित है। इस ग्रंथ के चित्रांकन में आमेर एवं मुगल शैली का समन्वय दिखाई देता है। नादिर शाही लूट से एक वर्ष पूर्व ही मोहम्मद शाह ने इस ग्रंथ को सवाई जयसिंह को भेंट किया था। यशोधरा चरित। राजा मानसिंह प्रथम के शासनकाल में यशोधरा चरित की पांडुलिपि सन 1590 ईस्वी में आमेर के नेमिनाथ जिन चैत्यालय में चित्रित की गई, जो सैंतालीस पृष्ठ चित्रों से सुसज्जित है। इसे सरयू दोषी ने खोजा था। आदि पुराण। यह महाराजा मानसिंह की जन्मस्थली मौजमाबाद में सन 1606 ईस्वी में चित्रित आमेर एवं अपभ्रंश शैली का एक अन्य महत्वपूर्ण सचित्र ग्रंथ है, जो आमेर शैली का तिथि युक्त क्रमिक विकास का दिग्दर्शन कराता है। इसमें 338 चित्र हैं।
आमेर शैली में सचित्र ग्रंथों के अलावा भित्ति चित्रण परंपरा का विकास भी पर्याप्त मात्रा में हुआ, जिसमें अजंता एवं एलोरा की चित्रांकन परंपरा का निर्वाह किया गया। आमेर शैली में भित्ति चित्रण के प्रमाण आमेर शाहपुरा मार्ग पर राजकीय शमशान स्थली में 1620 ईस्वी में निर्मित मानसिंह की छतरी, बैराठ में स्थित मुगल गार्डन से बनी छतरी, आमेर के महल, भाऊपुर रेनवाल की छतरी, मौजमाबाद महल आदि में प्राप्त होते हैं। ये सीधे चित्र पत्थर पर बनाए गए थे, न कि आरायश शैली में। इन चित्रों में शिकार, कुश्ती, योग, अवतार, हाथी, ऊँट, बैल की सवारी, लैला मजनू, राग रागनी, पशुओं की लड़ाई आदि विषयों का चित्रांकन किया गया है। इन चित्रों में गेरू, रामरज, सफ़ेदा, कालूस आदि मौलिक रंगों का प्रयोग हुआ है। चित्रों में चित्रांकन लाल या काले पत्थर में किया गया है। इन चित्रों में उत्तर अकबर कालीन और पूर्व जहांगीर कालीन चित्रण का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है। मौजमाबाद प्रारंभिक आमेर शैली का गढ़ था। आमेर शैली पर बाद में मुगल प्रभाव अधिक दृष्टिगोचर होता है। आमेर शैली के विकास पथ का दूसरा चरण, दूसरा मोड़ मिर्जा राजा जयसिंह के समय प्रारंभ होता है। इसके समय बिहारी सतसई ने अनेक चित्रकारों व रजिक जनों को प्रभावित किया। इस समय तक आमेर शैली मुगल शैली के प्रभाव से ओतप्रोत हो चुकी थी। महाराजा मिर्जा राजा जयसिंह ने 1639 ईस्वी में अपनी रानी चंद्रावती के लिए रसिक प्रिया एवं वेली कृष्ण रुक्मणी आदि ग्रंथों का चित्रांकन करवाया, जिनमें कृष्ण एवं गोपियों के युगल स्वरूप का चित्रण लोक शैली में हुआ। बिहारी जैसे कवि उस समय दरबार की शोभा थे, जिन्होंने शब्द चित्र बनाकर चित्रकला को प्रभावित किया। आमेर शैली में पुरुष व नारियों की सजा बनावट राजस्थानी लोक कला से प्रभावित थी। साथ ही मुगल प्रभाव के कारण वेशभूषा में अकबर कालीन व जहांगीर कालीन वस्त्राभूषण का प्रभाव दिखाई देता है। वस्त्रों में चार नौक का चाकदार जामा तथा बाद में घेरदार जामा व चुस्त पजामा, जहांगीरी पगड़ी, चगताई औरतों जैसा पहनावा आदि आमेर शैली की विशेषताएँ हैं। इसी के साथ हाथों में काले फूंदने, घाघरा, ओढ़नी, चोली आदि वेशभूषा ठेठ राजस्थानी लोक जीवन से संबंधित है। इस शैली में प्राकृतिक रंगों जैसे हिरमच, गेरू, सफ़ेदा, कालूस, पेवड़ी आदि का प्रयोग अधिकता से हुआ है। रेखाओं में अपभ्रंशकालीन भदेसपन है। पशु पक्षियों और पेड़ों की बनावट भी लोक कला के अधिक नज़दीक है। कुल मिलाकर आमेर शैली का अपना रूप विधान है, जो भित्ति चित्रों और कुछ एक सचित्र ग्रंथों में दर्शनीय है। जयपुर शैली। जयपुर को आमेर शैली विरासत में मिली।
या यूँ कहना चाहिए कि आमेर शैली ही जयपुर शहर बसने के कारण नए रंग रूप में विकसित हुई तथा तभी से जयपुर शैली के नाम से जानी जाने लगी। महाराजा सवाई जयसिंह ने सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में जयपुर शहर का निर्माण करवाया तथा आमेर से हटाकर जयपुर को अपनी राजधानी बनाया। उन्होंने वैधशाला, चंद्रमहल, जगनिवास बाग, ताल कटोरा, सिसोदिया रानी का महल जैसी भव्य इमारतें बनाकर जयपुर को एक नवीन आयाम प्रदान किया। महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय 1700 से 1743 ईस्वी। सवाई जयसिंह का काल चित्रकला की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण रहा। उनके द्वारा जयपुर शहर के बसने के बाद आमेर शैली में भी विकास परिवर्तन दृष्टिगोचर हुआ। इसके फलस्वरूप इसे जयपुर शैली कहा गया। मुगलों से पारिवारिक संबंधों की डेढ़ शताब्दी की लंबी अवधि के कारण जयपुर शैली पर मुगल प्रभाव एवं मुगल शैली की नफासत पूर्ण रूप से उभर कर सामने आई। राजस्थान की अन्य चित्र शैलियों के समानांतर जयपुर शैली को भी अपभ्रंश शैली विरासत में मिली। अपभ्रंश व मुगलिया प्रभाव से जयपुर में एक नूतन शैली का आविर्भाव हुआ। कालांतर में यह शैली अपने आप में एक अलग चित्र शैली बनकर उभरी, जो जयपुर शैली के नाम से प्रसिद्ध हुई। सवाई जयसिंह का दरबारी चितेरा मोहम्मद शाह था। इन्होंने कई ग्रंथ अति सुंदर तरीके से चित्रित किए। सवाई जयसिंह के दरबारी कवि शिवदास राय द्वारा सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में ब्रजभाषा में तैयार कराई गई सचित्र पांडुलिपि सरस रस ग्रंथ में कृष्ण विषयक 39 चित्र पूरे पृष्ठों पर अंकित हैं। सवाई ईश्वरीय सिंह 1743 से 1750 ईस्वी। महाराजा ईश्वर सिंह ने सत्रह ईस्वी में अपने निर्देशन में ईसर लाट का निर्माण करवाया। यही नहीं, सभी प्रकार के कला कौशल को उन्नत किया। प्रमुख रूप से सांगानेर में देसी कागजों का निर्माण होता था। चित्रकारों द्वारा ईश्वरी सिंह पाठा नामक कागज़ प्रयोग में लिया जाता था। सवाई ईश्वरी सिंह द्वारा कागज़ पर काटी गई अनेक प्रकार के बेल बूटों की जालियाँ उनकी कला प्रियता को प्रमाणित करती हैं। इनके समय का प्रसिद्ध चितेरा साहिब राम था, जिसने सवाई ईश्वर सिंह का एक आदमकद चित्र चंद्र ने बनाया। साहिब राम द्वारा बनाए गए व्यक्ति चित्र एक चश्मी होते थे। महाराजा ईश्वर सिंह को जानवरों की लड़ाई करवाने का बचपन से शौक था। ऊँटों, हाथियों, भैंसों की लड़ाइयाँ, सांडमारी उनकी समय में आयोजित की जाती थी, जिन्हें राजा स्वयं चौगान स्थित मोती बुर्ज और चतर बुर्ज में बैठकर देखते थे। इन आयोजनों के दृश्य लालचंद लालजी और रामजी दास कलाकारों द्वारा बनाए गए, जो मानसिंह संग्रहालय के संग्रह में विद्यमान है। जगरूप, हीरा, उदयराम, सतराम पोहकर इस समय के प्रमुख चित्रकार थे।
सवाई माधो सिंह प्रथम 1750 से सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी, इनके शासनकाल में साहिब राम एक मंजा हुआ चित्रकार बन चुका था। वह बड़े आकार के पोर्ट्रेट बनाता था। रामजी दास एक गोविंद भी इस समय के अच्छे चितेरे थे। लाल चितेरा राजकीय खेलों का अंकन करते थे। सवाई माधो सिंह प्रथम के समय गलता के मंदिरों, सिसोदिया रानी के महल, चंद्र महल तथा पुंडरीक की हवेली में कलात्मक भित्ति चित्रण हुआ। एक इस काल तक आते आते जयपुर शैली से मुगल शैली का प्रभाव धीरे धीरे समाप्त होने लगा तथा जयपुर शैली में शुद्ध राजपूत शैली की प्रधानता दृष्टिगोचर होने लगी। इस काल में अलंकरणों के चित्रण के स्थान पर मोती, लाख और लकड़ी की मणियों को चिपकाकर रीतिकालीन आलंकारिक मणिकुट्टियम की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन दिया गया। इसी समय जयपुर के मालपुरा ठिकाने में तिथि युक्त रागमाला चित्रित की गई। इस समय के अन्य चित्रकार रामजी दास, गोविंदा, ला, सालगराम, सीताराम, ऊदा, खुशाला, पोहकर, मायाराम, गोपीराम, श्यामलाल, नवला, दीपा, त्रिलोका, हीरा, भवानी, मंगलराम, उस्ता व जयकिशन थे। महाराजा पृथ्वी सिंह सत्रह सौ अड़सठ से सत्रह सौ अठहत्तर ईस्वी, इनके समय दरबारी चित्रकार हीरानंद और त्रिलोक ने उल्लेखनीय कार्य किया। इन्होंने मिलकर सन सत्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में महाराजा पृथ्वी सिंह का आदमकद पोर्ट्रेट बनाया। इस समय के अन्य चित्रकार गोविंदा, मंगल, सालगा, रामजी दास, घासी, हुक्मा, गुमान आदि थे। महाराजा सवाई प्रताप सिंह 1778 से 1803 ईस्वी। सवाई प्रताप सिंह का काल जयपुर शैली का स्वर्ण काल था। ये स्वयं एक अच्छे कलाकार एवं साहित्यकार थे। इन्होंने स्वयं 21 ग्रंथों की रचना की। इन्होंने अनेक कवियों, विद्वानों, चित्रकारों व कलाकारों को प्रश्रय दिया। पुष्टि मार्गी होने के कारण ये कृष्ण भक्ति में विशेष अनुराग रखते थे और ब्रजनिधि के नाम से काव्य रचना करते थे। वरिष्ठ चित्रकार साहिब राम इनके समय तभी भी उत्कृष्ट चित्रांकन कार्य करते थे। साहिब राम द्वारा इनके समय बनाए तीन उत्कृष्ट चित्र निम्न प्रकार हैं। प्रथम है महाराजा प्रताप सिंह के पोर्ट्रेट। सेकेंड, राधा कृष्ण के नृत्य से संबंधित चित्र। सवाई प्रताप सिंह ने प्रसिद्ध हवा महल का निर्माण करवाया। कलात्मक रीति से सजे दरवाजे सहित प्रीतम निवास बनवाया। रिद्ध सिद्ध साल और भीतर का विलास चौक बनवाया। जयनिवास बाग को गोविंद देव जी मंदिर में बदल दिया गया। माधव निवास के पिछले भाग की दीवारों पर उत्कृष्ट भित्ति चित्रों का निर्माण करवाया। पोथी खाने की भांति सुतर सूरत खाने को भी प्रताप सिंह ने व्यवस्थित रूप दिया और चित्रों को विषय अनुरूप मुरक्कों में स्थान दिया। महाराजा प्रताप सिंह के सानिध्य में राधा कृष्ण की लीलाओं, नायिका भेद, राग रागनी, ऋतु वर्णन आदि विषयों पर चित्रांकन अधिक हुआ। इस समय के प्रमुख चित्रकार साहिबराम, सालिग्राम, जीवण, घासी, रामसेवक, रघुनाथ, दयाराम, हुक्मा, चिमना, राजू, निरंजन, गोपाल, उदय, लक्ष्मण, सीताराम, रामदीन, राधाकिशन, दयाराम, हीरा, मंगला, केसु, मन्ना, ऊस्ता लाला, सांवला, गजा, हरि नारायण, रामजी दास, नवला, गोविंद राम, खुशाला, फैजुल्ला, राज, शिवदास आदि थे। इन चित्रकारों ने देवी भागवत, भागवत दशम स्कंध, रामायण, कृष्ण लीला आदि की पांडुलिपियों पर क्रमबद्ध चित्र श्रृंखला तैयार की। रागमाला सत्रह सौ पचासी से नब्बे ईस्वी का छत्तीस राग रागनियों पर आधारित संपूर्ण सेट भी जीवन, नवला और शिवदास नामक कलाकारों ने मिलकर बनाया। इसके अतिरिक्त प्रताप सिंह के शासनकाल में चालीस चित्रों का एक रागमाला सेट और मिला है, जिस पर मंगल चितेरे का नाम अंकित है तथा तिथि अंकित है। तिथि युक्त सन 1793 का गीत गोविंद सेट तथा सन सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी का मधुमालती सेट गोवर्धन धारण का सचित्र वर्णन इन लघु चित्रों की महत्वपूर्ण कृतियाँ हैं। इस समय व्यक्ति चित्रों का निर्माण भी प्रचुर मात्रा में हुआ, जिसमें स्थानीय शासकों, रानियों, जागीरदारों, नर्तकियों, दासियों व गायकों के चित्र हैं। इस समय के चित्रों की अपनी एक विशेषता रही है, जिसमें मुख्य रूप से अलंकरण युक्त सजावट, रंगों का असाधारण माधुर्य, बेल बूटेदार हाशिए व शालीन रंग हैं। पुंडरीक जी की हवेली, चौड़ा रास्ता स्थित नाना जी की हवेली और गलता के मंदिरों के चित्र भी प्रताप सिंह के समय के हैं। स्वर्ण का ऊपर उठा हुआ काम, मोतियों की जड़ाई, असली जवाहरातों को चित्रों में सजावट के लिए प्रयोग में लाना इन्हीं के शासनकाल में चित्रकारों ने प्रारंभ किया। वेशभूषा में पेशवाज, पैजामा पहने स्त्रियाँ, प्रताप शाही पगड़ी व पारदर्शी चोगा पहने पुरुष दृष्टिगत होते हैं। सवाई जगत सिंह 1803 से 1818 ईस्वी, इनके समय तक जयपुर शैली की मौलिकता बनी रही। महाराजा सवाई जगत सिंह के समय में पद्माकर जैसे प्रसिद्ध कवि ने जगत विनोद की रचना की। इस समय के तिथियुक्त चित्रों में 1803 ईस्वी का गीत गोविंद, 1807 ईस्वी का विष्णु सहस्त्रनाम और 1812 ईस्वी के जगदेव पंवार वार्ता की कृतियाँ उल्लेखनीय हैं। सवाई जगत सिंह का चित्र उनकी प्रेयसी रस कपूर के साथ संगीतज्ञों के बीच तथा जनानी मजलिस में चित्रित है। सवाई जगत सिंह के बाद के समय में जयपुर रियासत का अंग्रेजों से संबंध कायम हो जाने के कारण जयपुर शैली पर कंपनी शैली का प्रभाव परिलक्षित होने लगा।
सवाई जयसिंह तृतीय तथा महाराजा राम सिंह द्वितीय के समय में कंपनी शैली के प्रभाव से यथार्थवादी शैली का चित्रण ज़ोर पकड़ने लगा। फोटोग्राफिक ढंग से पोर्ट्रेट चित्र बनाए जाने लगे। महाराजा सवाई राम सिंह ने कलाकारों को प्रोत्साहन देने हेतु मदरसा ही Hunari, Maharaja school of arts and craft की स्थापना की। उनके ही आदेशानुसार जयपुर शहर को गुलाबी आवरण दिया गया और तभी से जयपुर को गुलाबी नगरी कहा जाने लगा। जयपुर शैली के कलाकारों ने बड़े बड़े कैनवासों पर आदमकद चित्र बनाकर चित्रकला की नई परंपरा शुरू की। सैकड़ों व्यक्ति चित्र और समूह चित्र जयपुर शैली की अपनी विशेष दाय है। सन 1850 ईस्वी के बाद कंपनी प्रभाव के कारण फोटोग्राफी के प्रभाव एवं विदेशी स्थापत्य व वेशभूषा के अंकन के समाविष्ट हो जाने से धीरे धीरे जयपुर शैली की मौलिकता लुप्त होने लगी। व यूरोपीय प्रभाव झलकने लगा। इस समय के इस शैली के प्रमुख चित्र इस प्रकार हैं। संत संजीवनी 1838 ईस्वी, श्री साल वृद्धि साहित्य 1846 ईस्वी, भारत सेट 1848 ईस्वी, भागवत गीता 1850 ईस्वी। इस समय के बने भित्ति चित्रों में पुरोहित जी की हवेली, जगत शिरोमणि मंदिर, भोजनशाला आमेर, सिसोदिया रानी महल, चूड़ सिंह की हवेली, गुसाई जी की छतरियाँ, भवानी राम बोहरा मंदिर, आदर्श नगर की शमशान स्थली, आमेर में स्थित माथुरों की छतरी द्रष्टव्य है। फोटो कारखाने की स्थापना भी इसी समय हुई। रामचंद्र मुसव्विर, गणेश, फकीरा, मोहनलाल, गंगा बख्श, लक्ष्मण, रामजी, केसा व दुर्गा आदि कलाकारों ने वास्तविकतावादी तेल चित्रों एवं टेम्पोरा तथा जलरंगीय चित्रों की <clears throat> रचना कर इस यथार्थ चित्रण पद्धति में अपनी विशेष भूमिका निभाई। रामचंद्र मुसव्विर ने महाराजा राम सिंह के समय तवाइफों के बहुत से चित्र बनाए। महाराजा सवाई माधो सिंह द्वितीय 1880 से 1922 ईस्वी। इनके शासनकाल तक चित्रकार पूरी तरह से यूरोपीय प्रभाव में ढल चुके थे। चित्रकार तेल रंग की बड़ी तस्वीरें बना रहे थे। सन 1920 ईस्वी में ज्वर चित्रावली तैयार की गई, जिसमें 12 चित्र हैं। इस समय में माधो बिहारी व विश्वेश्वर जी के मंदिरों में भित्ति चित्रों का निर्माण हुआ। उनके समय के चित्रकारों में गंगा बख्श, पन्ना, गोपीराम, गोपीनाथ, मुरली, रामचंद्र मुसव्विर, श्यामलाल, माधोलाल, कालूराम, नाथूलाल, छाजूराम, गणेशा, बैजनाथ, गुमाना, नंदलाल, मोहनलाल व श्याम सुंदर उल्लेखनीय हैं। छाजूराम ने हवा महल का चित्र बनाया था। महाराजा मानसिंह द्वितीय भी इस कला परंपरा को बनाए रखने के लिए प्रयत्नशील रहे। वे वास्तविकतावादी अंकन में रुचि रखते थे। उन्होंने स्वयं के एवं राजघराने के व्यक्तियों और महिलाओं के व्यक्ति चित्र बनवाए।
सन 1940 ईस्वी में दस महाविद्या सेठ उस समय की प्रचलित परंपरा का प्रतिनिधित्व करता है। जयपुर शैली की विशेषताएँ। जयपुर शैली के आभूषणों में मुगल प्रभाव स्पष्ट दिखाई देता है। जयपुर शैली में पुरुष एवं महिलाओं के चित्र आनुपातिक हैं। पुरुष पात्रों के चेहरे साफ और आँखें खंजनकार हुए। उन्हें अधिकतर तलवार लिए अंकित किया गया है। पुरुषों को विवाह के समय तुर्रा कलंगी लगा सेहरा, कानों में लौंग, बाली या गुर्दा पहने दिखाई गया है। सुसंपन्न व्यक्ति पगड़ी, कुर्ता, जामा, चोगा, अंगरखा, पायजामा, कमरबंद, पटका, जूता आदि पहने हुए अंकित हुआ है। नारी पात्रों का अंकन स्वस्थ, मीन जैसी आँखें, भौहें, धनुष के समान तिरछी नाक, दीपशिखा जैसी कोपलें जैसे संकुचित अधर, मुख गोल, चिबुक गोल, उन्नत उरोज, कटी खिंची हुई, लंबी केशराशि, भरा हुआ शरीर तथा सुहावनी मुद्रा में हुआ है। नारियाँ टीका, टोंटी, बाली, हार, हंसली, सतलड़ी, टेवटा, कंठा, बाजूबंद, चूड़ी, पायजेब आदि से विभूषित हैं। वस्त्रांकन में चोली, कुर्ता, दुपट्टा, लहंगा, बेसर, तिलक और कामदार जूतियों का प्रचलन अधिक रहा है। स्त्रियों की वेशभूषा में मुगल प्रभाव अधिक है। उनके अधोवस्त्रों में घेरदार घाघरा ऊपर से बांधा जाता है। स्त्रियों को पायजामा और छोटी ओढ़नी पहनाई जाती है, जो मुगल परंपरा के अनुकूल है। चेहरों की चिकनाहट और गौरवपूर्ण फारस शैली के अनुकूल है। पृष्ठभूमि में उद्यानों का अंकन है। शेर, चीता, हाथी, भेड़, बकरी, ऊँट, घोड़ा, गाय, बैल, मोर, बतख, तोता आदि का विषयानुकूल अंकन हुआ है। जयपुर शैली में हाशिए में गहरे लाल रंग का प्रयोग हुआ है। इस शैली में सफ़ेद, लाल, नीला, केसर जैसा पीला तथा हरे रंग का अधिक प्रयोग हुआ है। चित्रों में चांदी एवं सोने के रंगों का प्रयोग भी हुआ है। राजस्थानी शैली में यदि मुगल शैली का कहीं अधिक रहा है तो वह जयपुर तथा अलवर शैली, क्योंकि इन राज्यों का मुगलों से निकट संबंध रहा है। जयपुर में पोथी खाने के आसावरी रागनी के चित्र और उसी मंडल के अन्य रागों के चित्रों में स्थानीय शैली की प्रधानता दिखाई देती है। इसमें कलाकार ने शबरी के केशों, उनके अल्प कपड़ों, आभूषणों, चंदन के वृक्ष का चित्रण किया है। जयपुर शैली में कवि पद्माकर, बिहारी, भूषण, लच्छीराम व देवीलाल की काव्य कृतियों पर चित्रण किया गया है।
साहिब राम, सालग्राम, मन्ना, चतुर्भुज, हुकुमचंद, मुरली, बनवारी, लालजी, रामजी दास इस शैली के मुख्य चितेरे हैं। सूरत खाना महाराजा सवाई जयसिंह ने अपने शासन के विभिन्न कार्यों को सुव्यवस्थित ढंग से संचालित करने हेतु 36 कारखानों या विभागों का एक गठन किया था। इनमें एक मुख्य कारखाना सूरत खाना था, जिसमें कई चित्रकार बैठकर चित्रांकन का कार्य करते थे। जयपुर शैली के प्रमुख चित्रकार इस प्रकार हैं। साहिब राम, ये व्यक्ति चित्र बनाने के लिए प्रसिद्ध थे। रामजी दास, लाल चितेरा, रामप्रसाद कुमावत जी, इन्होंने जयपुर की महिलाओं की विभिन्न भंगिमाओं के चित्र बनाए और ये फोटोग्राफर भी थे। नारायण प्रसाद प्रसाद को पोर्ट्रेट पर बहुत अधिकार था।